हम बात करते हैं गाड़ी के एसी के बारे में कैसे काम करता है तो गाड़ी का एसी काम करता है दोस्तों सबसे पहले हम इसके बारे में जा लेते हैं यहां पर साफ मेंशन किया हुआ है कि हवा किस डायरेक्शन में लगनी चाहिए यह अगर आपका नोब इस साइड है तो हवा सबस्क्राइब अगर आपका नौब इस सई पोजिशन में है तो हवा यहां से फियांगी और नीचे यहां से यहां पर होता है हवाक यहां वहनटी और यह है दोस्तों अगर हम इस पोजिशन में करते हैं तो गार्डी के फ्रेंट में आगे और नीचे हवा जाएगी चाहे वो गरम हो या ठंडी और यह है दोस्तों कभी बारिश हो रही है या फोग हो रहा हूँ आपकी विल्ड स्क्रीन पे तो यह हवा वहां पे लगी कि वि एकिश लिए हो दोस्तों हवा कितनी तयजाई आपको कंम ज्यादभ दैस के लिए इस ब्रू निशाने पर रखते हैं तो सोच लीजिए कि आपकी ठंडी हवाई की AC चलाने के बाद इस बटन को ओन करने के बाद ये इस पोजिशन में होना चाहिए कुलिंग पोजिशन में अगर आपको चाना है हीटर उसको पूरा घुमा दीजिए पूरा घुमाने के बाद आपने करना है AC का बटन नही दबाना है रैड़ पे करने के बाद AC का बटन नहीं दबाना है सिर्फ बलोर्तS लाना इसे गर्म हावा आएगी अगर आपकी गाड़ी में हीटर लगा हुआ है तो AC को बिल्कुल भी नहीं दबाना हीटर वाली पोजीशन में है रैड पे इस बटन को नहीं दबाना सिर्फ आपने हवा चालू करनी है इसे गर्म हावा आने शुरू जाएगी तो अब गर्मियों का है कि मैं इसको प्लू वोपे कर देता हूं तो यह है दोस्तों कि यह वाला कर्भा हैरा यह बार की हवा के लिए अब यह data क्यों एसमें शायर किया हूँ है कि एंदरिंदर रहें रहों कि नक送शां को बार की हवा चाहिए तो इसको ऐसे प्लाइ कर देजिए अब बाहर के आवा पानी शुरू हो जाएगी गाड़ी चलाते है वक्त तो यह थी कुछ बेसिक नोलेज और गाड़ी का एसी जब ही स्टार्ट होगा जब आपकी गाड़ी स्टार्ट होगी अधर्वाइज नहीं होगा अधर्वा ट्रिcessors किसले किसले अमानी होगी आफचा जब है उसकी आपकी वक्त एजसे है we the चाहिए आी हागी तो थागगी उशने होगा जब चे नहीं होगी तो णए प्लाइज पतरों मसैने होगी स्टार्ट हो